मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज भारत के सबसे बहादुर, सबसे प्रगतिशील और समझदार शासकों में से एक थे। छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म 19 फरवरी 1630 में शिवनेरी दुर्ग में हुआ था। उनके पिता का नाम शाहजी भोसले और उनकी माता का नाम जीजाबाई था। शिवनेरी का दुर्ग पुणे से उत्तर की तरफ जुन्नर नगर के पास था। शिवाजी महाराज भोसले उपजाति के थे, जो कि मौलिक रूप से क्षत्रिय मराठा समाज के थे, इसलिए उन्हें शिवाजी राजे भोसले के नाम से भी जाना जाता है। गागाभट्ट के अनुसार शिवाजी का वंश मेवाड़ के प्रसिद्ध गुहिल सिसोदिया वंश से मिलता है। शिवाजी के कारण ही समस्त मराठा समुदाय को क्षत्रिय होने का दर्जा मिला। उनके पिता अप्रतिम शूरवीर थे और उनकी दूसरी पत्नी तुकाबाई मोहिते थी। उनकी माता जीजाबाई जाधव कुल में उत्पन्न असाधारण प्रतिभाशाली थी और उनके पिता एक शक्तिशाली सामंत थे। छत्रपति शिवाजी का बचपन माँ साहेब के मार्गदर्शन में बीता। ये सभी कलाओं में माहिर थे। छत्रपति शिवाजी महाराज बचपन में राजनीति और युद्ध की शिक्षा ली थी। उनको अपने बचपन में पारंपरिक शिक्षा कुछ खास नहीं मिली थी, पर वे भारतीय इतिहास और राजनीति में सुपरिचित थे। उन्होंने शुक्राचार्य तथा कौटिल्य को आदर्श मानकर कूटनीति का सहारा लेना कई बार उचित समझा। उन्होंने 1674 में पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखी। उन्होंने कई वर्ष aurangzeb के मुगल साम्राज्य से संघर्ष किया। 1674 में रायगढ़ में उनका राज्याभिषेक हुआ और chattrapati बने। शिवाजी ने अपनी अनुशासित सेना तथा सुसंगठित प्रशासनिक इकाइयों की सहायता से एक योग्य एवं प्रगतिशील प्रशासन प्रदान किया। उन्होंने समर विद्या में कई नवाचार किए और छापामार युद्ध की नई शैली शिव सूत्र विकसित की। उन्होंने प्राचीन हिंदू राजनीतिक प्रथाओं तथा दरबारी शिष्टाचारों को दोबारा जीवित किया और फारसी के स्थान पर मराठी और संस्कृत को राजकाज की भाषा बनाया।